नमस्कार आप देख रहे हैं मारके टाइम्स टीवी मैं हूँ आपके साथ शालिनी शुर्वास तब बड़ी खबर की शुरुआत करते हैं यूपी में अब गेहू बेचने के लिए किसानों को क्रेकेंद तक जाने की जरूरत नहीं होगी खादे एव रसत विभाग ये विवस्था कर रहा है कि मोबाइल क्रेकेंदों के माध्यम से गाव गाव जाकर गेहू खरीदा जाए वरतमार में प्रदेश भर में सरकारी क्रेकेंदों पर गेहू की खरीद की जा रही है इसके लिए लगबग साड़े पांच जार क्रेकेंद सापित किये गए है वाग किसानों को किसी तरह की परिशानी ना हो इसके लिए क्रेकेंदों पर पेजल चायावे अन्न जरूरी इंतिजाम भी किये गए है इतनी मसक्त के बावजूद पिछले एक महीने में महज 1.228 लाग मिलिक्री टन गेहू ही खरीद हो पाई है जबकि सरकार ने साट लाग टन गेहू खरीद का लक्ष रखा है बता दे शुकूरवार को 11.126.66 मिलिक्री टन गेहू खरीद आ गया था इतनी का निर्ने लिया गया है इसके लिए क्रेकेंद प्रभावी ग्रामीन शेतर के उचित दर्विक्रियताओं और ग्राम प्रधानों से बादशीत करेंगे इस दोरान जिस गाव में बात बनेगी वहां कांटा लगा कर गेहू खरीदा जाएगा और ट्रक में लोट कर गेहू सीधा भारती खाद निगम को भेज दिया जाएगा निगम के डीपो तक की वास्त विगदूरी और भुकतान ट्रेंडर की दरों के अनुमान परिवन ठेकेदार को किया जाएगा साथी खादे एव रसत विभाग के अधिकारियों के मताबिक किस गाव में किस तिथी को खरीदी होगी इसकी सूचना क्रेकेंद प्रभारी मुबायल ग्राम प्रधान एव संबंधित उचित दर्विक्रेता गाव में जाकर किसानों को मूबायल टीम के आने के समय की सूचना देंगे जिससे किसान ओस दिनके हूँ बेशने के लिए तयार है साथ ही मूबाइल क्रेकेंद का संचालन करने वाली टीम संबंदित गाउं के सालवजनिक स्तर जैसे पंचायत भवन उचित दर विक्रेता की दुकान आधी पर के हुखरी देगी केंद प्रभारी के नाम वे टेलीफोन नंबर का प्रचार प्रसार कराया जाएगा जिससे किसान स्वें केंद प्रभारी से संपर्कर सुविधा का लाब उठा सके तो बड़ी खबर में अभी वस इतना ही और बड़ी अपडेट्स के लिए आपने रहे ये मार्के टाइम्स ट्रीवी के साथ मुझे दीजिए जाज़त नमस्कार झाल